नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Maha khabar. आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें, शेयर करें। दिल्ली में पहलवान आंदोलन पर हैं और बिहार में पहलवानों के समर्थन में सियासी घमासान शुरू हो गया है। आंदोलन पर बैठे पहलवानों का समर्थन कर सियासी कुश्ती का खेल जारी है और इस सियासी कुश्ती के खेल में पटकनी BJP को ही देने की तैयारी है। दिल्ली में पहलवानों के आंदोलन की आग अब बिहार भी पहुंच चुकी है। पहलवानों का महागठबंधन का साथ मिल रहा है। विपक्षी पार्टियों की मीटिंग से पहले महागठबंधन का ये शक्ति प्रदर्शन भी माना जा रहा है। आज पटना में महागठबंधन candle march निकालेगा। महिला पहलवानों के पक्ष में निकलने वाला ये candle march इनकम टैक्स गोलंबर से डाक बंगला चौराहे तक जाएगा। महागठबंधन के candle march में rjd, जेडीयू, हम, कांग्रेस, सीपीआई, सीपीआई एमएल, सीपीएम जैसी तमाम पार्टियां शामिल होंगी। आंदोलन पर बैठे पहलवानों का आरोप बीजेपी सांसद पर है और पहलवानों का समर्थन कर महागठबंधन BJP को सियासी पटकनी देने की तैयारी में है। पहलवानों के समर्थन के साथ साथ केंद्र सरकार के खिलाफ महागठबंधन की रणनीति भी तैयार है। सबसे पहले आज महिला पहलवानों के पक्ष में candle march निकाला जाएगा। उसके बाद 15 जून को केंद्र सरकार के खिलाफ जातिगत जनगणना, महंगाई, बेरोजगारी पर प्रदर्शन होगा। किसानों की आय दोगुनी करने की मांग को लेकर भी प्रदर्शन किया जाएगा। सभी जिलों और प्रखंडों में धरना प्रदर्शन होगा। महागठबंधन का मकसद केंद्र सरकार की नाकामियों को जनता के बीच पहुंचाना है। अब पहलवानों के समर्थन में candle march कर BJP को घेरने की महागठबंधन की तैयारी है तो जवाब BJP के पास भी है। बीजेपी नेताओं का कहना है कि विपक्षी दलों के पास मोदी सरकार के खिलाफ कोई मुद्दा नहीं है तो खिलाड़ियों की आड़ में सियासी दांव खेल रही है। बीजेपी प्रवक्ता ने कहा है कि जिस बीजेपी सांसद के खिलाफ पहलवान यौन शोषण के आरोप लगाए गए हैं उन पर बाकायदा मामले दर्ज किए जा चुके हैं। जांच चल रही है तो candle march के जरिए इस आंच को भड़काने की कोशिश भी नाकाम होगी।